तुम हो मायूस क्यों हमने फिर आनके घर में देखा है मूसा को पलते हुए पिछले 10 दिन से मसलसल सुबह 10 बजे पारलियमेंट जाना होता है और शाम में 7 बजे वापस बिल्कुल जैसे क्लासरूम अटेंड करने के लिए बच्चा जाता है और वहाँ जाकर के पढ़ाई लिखाई करके तो शायरी के लिए वक्त बहुत कम मिल पाता है लेकिन मैंने मैं एक नजम करता हूं और आपसे दूआ मानता हूं थोड़ी मुश्किल सही वक्त कातिल सही बीच मजधार है दूर साहिल सही वक्त मुश्किल सही वक्त कातिल सही बीच मजधार है दूर साहिल सही वक्त मुश्किल सही वक्त का तिल सही पूटी तलवार बेचैन ही दिल सही मसले हैं तो क्या होसला भी तो है मसले हैं तो क्या होसला भी तो है खौफ किस बात का है खुदा भी तो है मसले हैं तो क्या होसला भी तो है खौफ किस बात का है खुदा भी तो है के जुल्म का दौर देखेंगे तलते हुए देखना सारे मनजर बदलते हुए तुम हो मायूस क्यों हमने फिर रौन के घर में देखा है मुसा को पलते हुए घर में देखा है मुसा को पलते हुए इधर जो बाई तरफ साती है मुझे उनकी भी दौाइं मिले पीछे जो लोग खड़े है मुझे उनकी भी दौाइं मिले मैं पहली बार इस नजबु को पढ़ रहा हुँ आप होसला देंगे तो मैं कोशिश करूँगा कि पूरे हिंदुस्तान में फिर आनके तुम हो मायूस क्यों हमने फिर आनके भर में देखा हिंदुसा को पलते हुए जल्म का एक दिन खातमा भी तो है खौफ किस बात का है खुदा भी तो है और मेरे हम उम्र सातियों मेरी नई नसलों के चंद लम्हों में क्यों इतने बेहाल हो चंद लम्हों में क्यों इतना बेहाल है मेरी नई नसलों के चंद लम्हों में क्यों इतना बेहाल है तेरी तारीख तो चौदा सो साल है मुस्कराते हुए लब पे कल में को रख मुस्कराते हुए लब पे कल में को रख सामने ये समझ लेके दजाल है सामने ये समझ लेके दजाल है गर मरज है कोई तो दवा भी तो है गर मरज है कोई तो दवा भी तो है खौफ किस बात का है खुदा भी तो है खौफ किस बात का है खुदा भी तो है आखरी बंद बढ़ता है इस नजब का के एक दिन ये नजारा बदल जाएगा अपनी किसमत का धारा बदल जाएगा आसमा सर पे नहोगा नया हर तरफ आसमा सर पे होगा नया हर तरफ देखना हर सितारा बदल जाएगा उनका उम्मत से ये वाइदा भी तो है उनका उम्मत से ये वाइदा भी तो है खौफ किस बात का है खुदा भी तो है खौफ किस बात का है खुदा भी तो है